नमस्कार दोस्तों, Bihar Express में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सुपौल को राजधानी पटना से कनेक्ट करने की, क्योंकि सुपौल अभी भी राजधानी पटना से कनेक्ट नहीं हुआ है। कई सारी ट्रेनों की एक्सटेंशन की बात भी चली, जैसे कि राज्यरानी एक्सप्रेस हो, चाहे राजेंद्र नगर सहरसा intercity express हो, चाहे vaishali express हो, इन सभी ट्रेनों का एक्सटेंशन की बात जो है कई बार सांसद महोदय कर चुके हैं, सुपौल के सांसद भी, और लोगों का प्रयास भी हो चुका है इस ट्रेन का एक्सटेंशन को लेकर कि कम से कम इस ट्रेन को सुपौल या फिर सरायगढ़ तक कर देना चाहिए। ये जो राज्यरानी सुपरफास्ट एक्सप्रेस है, इसको कम से कम आप जो है सुपौल से या फिर सरायगढ़ से इसको चला सकते हैं। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, कोई ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि सहरसा में वैसे भी कंजम्पशन ज़्यादा है, वहाँ पर प्लेटफॉर्म की कमी है और वहाँ पर पीट लाइन जो बन रहा है, जो अधर में लटका हुआ है, वो भी कंप्लीट नहीं हो पा रहा है और वहाँ पर नई ट्रेन लाने की भी बात जो है वो की जाती है, लेकिन सहरसा में प्लेटफॉर्म की दिक्कत की वजह से या फिर पिट लाइन की दिक्कत के वजह से जो नई ट्रेन आने वाली है या फिर एक्सटेंड होकर आने वाली है, वो भी ट्रेन नहीं आ पाती है, क्योंकि यहाँ पर जगह की कमी है। जैसे कि हम बात कर लें Danapur Pune superfast express की या फिर पाटलिपुत्र बेंगलुरु, ये सभी ट्रेनों का प्रपोजल जो है वो रेलवे बोर्ड में अभी भी पड़ा हुआ है और एक्सटेंशन के नाम पर यहाँ पर पीट लाइन को ठहराया जाता है कि पीट लाइन नहीं पड़ने की वजह से यहाँ पर एक्सटेंड अभी नहीं हो सकता है। तो आप सहरसा से कई सारी ट्रेनों को एक्सटेंड कर सकते हैं, उसको आगे ले जा सकते हैं, सुपौल, सरायगढ़ या फिर राघोपुर तक भी आप ले जा सकते हैं या फॉरबिसगंज तक, क्योंकि ये लाइन फुल्ली इलेक्ट्रीफाइड हो चुका है और इलेक्ट्रीफाइड होने के बाद अब इसका एक्सटेंशन में कोई दिक्कत मुझे नहीं लगता है कि होने वाली है। तो आप इस ट्रेन को आगे बढ़ा सकते हैं, सहरसा में आप जो है प्लेटफॉर्म को खाली रख सकते हैं और नई ट्रेन ला सकते हैं, क्योंकि सहरसा जो रेलवे स्टेशन है काफ़ी बिजी रेलवे स्टेशन है और यहाँ से सभी चारों दिशाओं के लोग जो है वो ट्रेन पकड़ने के लिए जाते हैं। अगर आप इसका एक्सटेंशन कर देंगे कुछ ट्रेनों का तो हो सकता है कि भीड़ यहाँ पर कम हो और नई ट्रेन जो है वो लाया जा सके। तो इसको लेकर लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। लगातार मैं भी कई बार वीडियो बना चुका हूं कि कम से कम राज्यरानी सुपरफास्ट एक्सप्रेस को आप सुपौल या सरायगढ़ से चलाएं, ताकि सुपौल ज़िले को भी राजधानी पटना से कनेक्ट किया जा सके, सुपौल के क्षेत्र के लोगों को भी राजधानी पटना जाने के लिए एक सुविधाजनक रेल मार्ग हो, लेकिन वैसा किया नहीं जाता है और इसको लेकर लगातार प्रयास तो किए गए, लेकिन अब वो भी प्रयास जो वो कहीं ना कहीं दब चुका है और इसकी कोई बात भी नहीं करता। इसलिए मैंने सोचा कि मैं आ, क्यों ना इस चीज़ को लेकर आवाज़ उठाऊं और रेल विभाग तक इस बात को पहुंचाऊं, ताकि इसका कोई ना कोई जो है वो निर्णय निकल सके। बाकी आप क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए Bihar express यूट्यूब चैनल।